वेल्कम इस्टूरेंट्स टू मैं चैनल दिस हित्ते शियर अगर आप चैनल पर नहे हैं तो प्लीज चैनल सब्स्राइब कर लें तो शली शुरू करते हैं सबसे पहले हम आइडनिफिकेशन डेटा लिख लेंगे जिसके अंदर की नेम ऑफ इस्टूरेंट सब्जेक्ट टॉ ठीक है यह स्पेस्पिक अब्जेक्टिव हो जाएंगे इसके बाद में हम सबसे पहले इंट्रोड़क्शन लिख लेंगे इसकी आप वीडियो पोस करके आराम से लिख सकते हैं क्लियर्टी हाई कर लेना इसके बाद में कोज कौन-कौन से कारण बन जाएंगे आएक की वजह डिप्थिरिया हो सकता है दो को इसके बाद में सिम्टमस के बारे में लगें हम बारेख सेंटम से कौन-कौन से कौन-कौन से लिखने को मिल सकते हमको कॉंप्लिकेशन के बाद में treatment पर कौन कौन से हम treatment method यूज करेंगे treatment के लिए कौन सी medicine यूज करेंगे वो लिख लेंगे हम कि यूज कि यूज किया जाएगा oxygen therapy एंटी टॉक्सिन सपोर्टिव में जैसे परसेटमॉल एनालजिसिक वगरा प्रोवाइड करवाएंगे हम यह treatment के लिए medication हो जाएंगे कि इसके बाद में preventive measures for diphtheria कौन कौन से preventive measures हम पहले ही apply कर सकते हैं यह use कर सकते हैं इसके वज़े से diphtheria हो ही ना ठीक है यह preventive measures हो जाएंगे कि लाश्ट में बेबिलिग्राफी लेंगे कि लिए तीन बुक हो जाएंगी ब्लेक के ब्रॉनर्ण सुद्दार्थ पिके पगवार और लाश्ट में नेट रेफ्रेंस अगर वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करें शेयर करें और चैनल को सब्स्राइब करें साथ ही बेल आइकान को हिट कर दें ताकि जब भी मैं अगला वीडियो अप्लोड करूं आपको नोटिफिकेशन सबसे जल्दे प्राप्त हो और अगर आपको इसकी पीडियो चाहिए तो प्लीज मेरा टेलेग्राम चैनल जोइन करना है वहां मैं आपको इसकी पीडियो प् करने वाद